दोस्तों इस वीडियो में हम लोग जो बात करेंगे वो cotton क्रॉप के और कुछ टॉपिक्स को जो हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं, जैसे अल्ट्रा Narrow Row cotton क्या है, Square in cotton क्या होता है, Topping क्या होती है, क्या इसके एडवांटेज हैं, Ginning% क्या होता है और अबाउट द Weed management. तो देखो जैसे कि अल्ट्रा नैरो रो जो क्रॉप cotton होता है, इसमें जो है कि स्पेशली इसको, इस कंसेप्ट को जो इवॉल्व किया गया था कहाँ पे, यूएसए में। और इस, इसमें क्या करते हैं हम, जो रो स्पेसिंग है और प्लांट प्लांट स्पेसिंग है near about exactly the same रखते हैं। तो 19 सेंटीमीटर रो टू रो है और 19 सेंटीमीटर प्लांट टू प्लांट है, जिससे देख सकते हो इसकी स्पेसिंग जो होती है काफ़ी नैरो हो जाती है, ठीक है। और एक Square पैटर्न में ही ये होता है। इसका एडवांटेज ये है कि नंबर ऑफ पॉपुलेशन जो है प्लांट की वो इंक्रीज हो जाती है। तो ये देख सकते हो two lakh seventy seven thousand plants per hectare जो कि मेंटेन होता है। और इस तरह ये काफ-, काफ़ी पॉपुलर मेथड है और इसको यूज़ करते हैं कहाँ पे, यूएसए में। अब दोस्तों बात करते हैं जो Square in cotton, cotton में Square क्या है। तो जैसे बता दूं, जैसे इस जो फ्लावर बड फर्स्ट अपीयर होता है, appearance of flower bud in cotton, उसको बोलते हैं हम Square. तो ये Square देख सकते हो, इसको Square बोलते हैं। ये फ्लावर, अ, अभी ओपन नहीं हुआ ये फ्लावर बड, तो इसको क्या कह सकते हो कि इसको Square बोल सकते हो। और जब ये फ्लावर, अ, उसके बाद ये बड ओपन हो जाएगा Square, then flowering होगी और उसके बाद ये, अ, फिर इसका फ्रूट फॉर्मेशन होगा, उसको बॉल या कैप्सूल कह सकते हो, ठीक है। तो ये याद रखना, the appearance of flower bud जो होता है उसको बोलते हैं cotton, स्क्वायरिंग in cotton. अब जो तीसरी जो है वो है Topping की बात करते हैं। जो cotton में एक Topping बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस एग्रोनॉमिकल प्रैक्टिस है जिसको अडॉप्ट किया जाता है, जिससे कि हमारा है इन जो बॉल का जो साइज है इंक्रीज हो जाता है और पैदावार, अ, प्रोडक्शन अच्छी होती है। तो बेसिकली करते क्या है, इसमें टर्मिनल जो ग्रोइंग पॉइंट होता है उसको वंस क्या करते हैं हम at a height of 1 to 1.5 metre पे रिमूव करते हैं, रिमूवल करते हैं टर्मिनल ग्रोथ का, जिससे क्या होगा उसमें सेम्पोडियल ब्रांचिंग स्टार्ट हो जाती है 80 टू 90 डेज आफ्टर सोइंग टू। तो उसमें क्या होगा, जो टर्मिनल, जो यहाँ पर ये जो ग्रोथ है ये स्टॉप हो जाएगा और इसमें सेम्पोडियल ब्रांचिंग इंक्रीज हो जाएंगी। तो जिसके वजह से क्या होता है, गुड बॉल डेवलपमेंट होगा और जो एनर्जी डाइवर्ट होगी अननेसेसरी वेजिटेटिव ग्रोथ में वो डाइवर्ट हो जाएगी फॉर, फॉर बॉल डेवलपमेंट के लिए। तो ये मेन पर्पज है कि एनर्जी को डाइवर्ट करना वेजिटेटिव पार्ट से, अ, रिप्रोडक्टिव की तरफ, जिससे कि बॉल डेवलपमेंट का, अ, अच्छा हो सके cotton में। अब बात कर लेते हैं हम Ginning% की, means, uh, proportion of fibre from seed cotton, उसको बोलते हैं हम Ginning%। यही देख, सेम चीज़ यही करा है, Sep-, separation of fibre from seed cotton is known as ginning. इस प्रोसेस को गिनिंग बोलते हैं। जब ये देखो ये गिनिंग कर रहा है, सीड cotton से जो है, अ, फाइबर को सेपरेट कर रहा है, तो ये क्या है, ginning. So the proportion means how much proportion, You will get after the ginning, उसको बोल सकते हो in the form of percentage, तो उसको बोलते हैं हम Ginning%। और जनरली जो cotton में होता है Ginning% रेंज करता है thirty two thirty five percent. अब उसके बाद जब हम बात कर लेते हैं वीड मैनेजमेंट की, cotton में वीड मैनेजमेंट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स है जो, जो कि काफ़ी यील्ड को लॉस करता है। तो आप देख सकते हो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्लोरा आपको मिलेंगे वो है ट्रायंथेमा, इकाइनोक्लोआ और डाइजेरिया। तो ये ये ट्रायंथेमा है और इकाइनोक्लोआ क्रिसगैली है, ठीक है। तो इनका जो है इन्फेस्टेशन आपको मेन ये जो है आपको फ्लोरा मिलेंगे cotton के क्रॉप में। और यहाँ पर जो रिकमेंड किया जाता है for the weed management chemical pre emergence और post emergence spray of diuron, ठीक है, at rate of point five K G active ingredient per hectare. और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो cotton है वो टू फोर डी का और ग्लाइफोसेट का, ये देख सकते हो हाईली सेंसिटिव होता है। और इफ़ सपोज थोड़ा भी ड्रिफ्टिंग हुआ so you will notice the injury on plant. और ये पाया गया है कि टू फोर डी रेजिस्टेंट जो cotton का एक जीन है जिसको बोलते हैं T F D A gene, याद रखिएगा जो ये जीन है T F D A gene, ये है टू फोर डी के रेजिस्टेंट। तो ये कुछ समथिंग फैक्ट्स थे अबाउट द जो टर्म्स cotton से रिलेटेड हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी पूछा जाता है। तो उम्मीद करूँगा ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छा रहा होगा और आप लोगों का अच्छी अंडरस्टैंडिंग आई होगी। इसी तरह की वीडियो के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए। ये वीडियो कैसी थी कमेंट्स करके और लाइक करके बताइएगा और इसको अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर कीजिएगा।